अगर है अपनी सेहत से प्यार तो करें सब्सक्राइब myUpchar और बेल आइकन दबाएं हर दिन हेल्थ टिप्स पाने के लिए।
लक्षण क्या होते हैं, कैसे पहचानें कि जो गांठ है वो हमारे गर्भाशय में बन गई है?
काफ़ी चांसेस ये होते हैं कि कई बारी हमें कुछ भी महसूस नहीं होता, कोई भी ऐसी सिम्टम हम नहीं पकड़ पाते जिससे हमें पता चले कि हमारे गर्भाशय में रसौली हुई है। पर धीरे धीरे जब आपको ऐसी चीज़ें महसूस होनी शुरू हो जाएं, जैसे नीचे की तरफ से एक नीचे एक तरफ का दबाव रहता है, एक खिंचाव रहता है, कुछ दर्द होती है कमर में या अपने पेड़ों में, या आपकी माहवारी जो है वो धीरे धीरे आपको लग रहा है कि अब उसकी क्वांटिटी मतलब उसकी मात्रा बढ़ती जा रही है, साथ में रसौली के टाइम कुछ गांठें भी निकल रही हैं, क्लॉट्स जिनको हम कहते हैं। अगर आपको लगता है कि मेरी माहवारी में ऐसा हो रहा है तो इसका ये ये एक लक्षण है कि आपको अंदर एक बारी डॉक्टर के पास ज़रूर जाना है। इसके साथ कई और सिम्टम्स होते हैं जिससे हम लोग पता लगा सकते हैं कि हमारे गर्भाशय में uterus में एक रसौली है। कई बारी सेक्स करते समय आपको दर्द हो, काफ़ी ज़्यादा दर्द हो, पेशाब करते समय पेशाब रुक रुक के आ रहा हो, पेशाब खुल कर नहीं आ रहा हो, इस कारण से भी हमें डॉक्टर के पास जाना चाहिए। जो डॉक्टर के पास हम जाएंगे और ये सब सिम्टम्स उनको बताएंगे तो डॉक्टर की मदद से एक अल्ट्रासाउंड किया जाएगा, जिससे हमें पता लगेगा कि हमारे uterus में, हमारे गर्भाशय में एक रसौली है।
जी बिल्कुल। साथ ही मैं आपसे ये भी जानना चाहूँगी डॉक्टर अर्चना, तमाम लक्षणों के अलावा अगर वेजाइना से सफ़ेद पानी निकल रहा है तो क्या इसे भी हम मान सकते हैं रसौली का एक लक्षण?
हर बारी तो नहीं, बट हाँ कई बारी वजाइनल डिस्चार्ज, वजाइनल इन्फेक्शन भी हो सकता है।
जी, तो ये वेजाइनल इन्फेक्शन की तरफ इसको हम ज़्यादा देख सकते हैं, रसौली ना समझें इसे। बिल्कुल, लक्षणों की तो बात हो गई, तमाम लक्षण हैं जिनकी पहचान आप कर सकते हैं।
अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।